हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत करता हूं मैं आपके अपने चैनल the study scan में। आज हम लेके आए हैं कंपटीशन के लिए बेहद इंपॉर्टेंट वीडियो और बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इस टाइप के क्वेश्चन आप हर एग्जाम में देख सकते हैं, चाहे वो एसएससी का हो या यूपी टेट का हो। यूपी टेट में भी इस टाइप के क्वेश्चंस कई रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। क्या if x plus one upon x equals to two, यानी ये एक्सप्रेशन आपको दे रखा है, find the value of x square plus one upon x square. हमें x square plus one upon x square की वैल्यू चाहिए और हमें दे रखा है क्या, x plus one upon x equals to two दे रखा है। अब देखिए चीज को समझिए, अगर आपको x से x square बनाना है तो इसका मतलब आपको इसको square करना पड़ेगा, यानी आपको अपने एक्सप्रेशन का square करना पड़ेगा, तभी तो वो इस फॉर्म में आ पाएगा। तो वही चीज आप यहां कर दीजिए, क्या, square on both sides, both sides की दोनों तरफ square कर दीजिए, तो ये बना आपका x plus one upon x का square इक्वल्स टू टू का square. इस तरीके से इसको सॉल्व किया तो देखिए ये है आपका a plus B का होल square, यानी x square plus one upon x square plus two a b, तो टू इंटू ए की जगह पे x आ गया, b की जगह पे वन अपॉन एक्स आ गया, और ये टू का square यानी हो गया आपका फोर। अब देखिए x से x तो कैंसिल हो गया, यानी कि बचा क्या, ये सिर्फ x square plus one upon x square plus two equals to four बचा। अब इसको इधर भेज दीजिए तो x square plus one upon x square equals to हो गया फोर माइनस टू यानी कि टू, यानी कि इस एक्सप्रेशन की वैल्यू कितनी बनी हमारी, टू बनी। ये आ गई आपकी वैल्यू। अब इसके बाद हमसे कहा गया है कि x की power four plus one upon x की पावर फोर बताइए। अब देखिए मैं इस क्वेश्चन को यहीं से स्टार्ट करते हुए आगे शुरू करता हूं, किस तरीके से, इसे भी थोड़ा सा हटा देता हूं, पास में लिख देता हूं यहां पे। तो देखिए क्या आपके पास था x square plus one upon x square equals to two, ये आपका बचा था, यानी आप ये समझ लीजिए कि आपकी एक इक्वेशन बन के आ गई। अब अगर square से फोर बनाना है, यानी कि एक बार फिर से इस पे square कर देते हैं, तो क्या हुआ, x square plus one upon x square का square इक्वल्स टू टू का square ये बना। इसको खोला तो ये हो गया एक्स square का square plus one upon x square का square. देखिए वन का तो आप square करिए, क्यूब करिए, कोई भी पावर रखिए, वन तो हमेशा वन रहेगा, प्लस टू ए बी, तो टू ए की जगह x square plus one upon x square, ये यहां कैंसिल हो गया और टू का square किया तो फिर से फोर हो गया, और फिर से हम वही स्टेप पे आ गए, वही स्टेज पे आ गए। तो ये बना आपका, देखिए अब एक्स square का square यानी ये हो गया आपकी x की power four plus one upon x की पावर फोर। अब देखिए ये कैंसिल हो गया, टू को वापस उधर भेजा तो ये फिर से फोर माइनस टू हो गया, यानी x की power four plus one upon x की पावर फोर इक्वल्स टू क्या रहा हमारा, फिर से टू। ये था इसको करने का एक्चुअल तरीका जिससे आपने एक्स square की और एक्स की पावर फोर दोनों की वैल्यूज निकाली। चलिए देखते हैं इसी का सेकंड टाइप का क्वेश्चन। चलिए देखते हैं इसका सेकंड टाइप का क्वेश्चन दे रखा है क्या, if x minus one upon x equals to four then find the value of x square plus one upon x square. इससे पहले जो क्वेश्चन किया था उसमें हमें पॉजिटिव से पॉजिटिव ही निकालना था, लेकिन अब यहाँ पे निगेटिव वैल्यू दे रखी है और पॉजिटिव पूछी गई है। तो देखिए क्या करते हैं, x minus one upon x equals to four दे रखा है, ठीक है। तो देखिए करना क्या कि जैसे हमने पहले square किया था वही square फिर से कर दीजिए, यानी कि square ऑन बोथ साइड्स, यानी कि दोनों तरफ हमें क्या कर देना है, वर्ग कर देना है। तो x minus one upon x का होल square इक्वल्स टू फोर का square, ये हो गया हमारा x square plus one upon x square minus, क्योंकि a माइनस बी का आइडेंटिटी लगेगी तो a square plus b square minus two a b, तो two into x into one upon x equals to सोलह, फोर के square सिक्सटीन, एक्स से एक्स फिर कैंसिल हो गया, यानी x square plus one upon x square equals to sixteen. अब दो को इधर भेजा तो प्लस का हो गया, यानी कि x square plus one upon x square की वैल्यू कितनी आ गई, अट्ठारह, एटीन निकल आई। आइए बढ़ते हैं इसके थर्ड टाइप की तरफ। देखिए हमारा थर्ड टाइप दे रखा है क्या, if x minus y equals to six and x into y यानी x y equals to eight, then find the value of x square plus y square. इसको निकालते हैं। तो देखिए ये एक अलग टाइप का क्वेश्चन बना, x minus y equals to six. अब फिर से वही चीज कि x से x square है या y से y square है, तो हमको क्या करना है, इसका हमने किया क्या, square ऑन बोथ साइड्स, कि दोनों तरफ फिर से क्या कर देते हैं, square कर देते हैं। जब square किया तो ये हो गया x माइनस वाई का होल square इक्वल्स टू सिक्स का square. तो ये सॉल्व हुआ क्या, x square plus y square minus two x y equals to thirty six. अब देखिए x square plus y square बन गया, माइनस टू एक्स वाई है तो टू का ऐसे ही रहा, और एक्स वाई की वैल्यू हमें दे रखी है कितना, एट, यानी कि इन दोनों के प्रोडक्ट के जगह पे एट रख देना है और आपका x square plus y square ऐसा ही रहेगा इक्वल्स टू थर्टी सिक्स, यानी कि x square plus y square equals to thirty six. अब इनको मल्टीप्लाई किया सिक्सटीन हुआ, माइनस का है दूसरी तरफ जाएगा प्लस का सिक्सटीन हो जाएगा, यानी कि x square plus y square equals to six और सिक्स ट्वेल्व, थ्री वन फोर और ये एक कैरी वाला फाइव, फिफ्टी टू वैल्यू इसकी निकल आई। इसके एक लास्ट और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, फोर्थ पार्ट की तरफ। तो, तो ये रहा हमारा आज का फोर्थ पार्ट। क्या, कि if two x plus three y equals to ten, यानी कि हमें दे रखा है two x plus three y की वैल्यू दे रखी है कितनी, टेन दे रखी है। X y equals to five यानी एक्स वाई फाइव है, then find the value of four x square plus nine y square. ये वो क्वेश्चंस हैं जो आपके कंपटीशन एग्जाम में रहते हैं और हर बार रहते हैं और हर कंपटीशन में इसका एक क्वेश्चन जरूर आता है। तो देखिए क्या कि two x plus three y हमें टेन दे रखा है, तो हमने इसका दोनों साइड square किया, square किया तो ये बना two x plus three y का होल square इक्वल्स टू टेन का square. इसको खोला ए प्लस बी का square, तो ये हो गया आपका टू एक्स का square इस तरीके से प्लस थ्री वाई का square plus two a b, यानी टू इंटू ए की जगह पे आ गया आपका टू एक्स, बी की जगह पे आ गया आपका कितना थ्री वाई इक्वल्स टू हंड्रेड। ठीक है, इसको सॉल्व किया तो ये हो गया four x square plus nine y square plus, तो समझिएगा टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा twelve, x y equals to hundred बना। अब इस एक्स वाई की जगह पे हमें रखना है फाइव, तो ये हो गया four x square plus nine y square plus twelve into five equals to हो गया हमारा हंड्रेड। अब इसको सॉल्व किया तो ये बन गया four x square plus nine y square equals to, अब देखिए बारह पंजे साठ यानी कि सौ है, प्लस का है, इधर आएगा तो माइनस का साठ हो गया, यानी कि बचा कितना चालीस, यानी कि वैल्यू आ गई हमारी four x square plus nine y square की वैल्यू कितनी होगी चालीस, फोर्टी। तो देखा आपने क्या कि two x plus three y से ये four x square plus nine y square कैसे बना, निगेटिव से पॉजिटिव एक्सप्रेशन की वैल्यू कैसे आ रही है, पॉजिटिव से निगेटिव वैल्यूज कैसे बन रही हैं। ये हमारे कंपटीशन के मोस्ट इंपॉर्टेंट कुछ क्वेश्चंस थे जिसकी वीडियो हमने दी। जो भी लोग नए आए हैं इस चैनल पे, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। चलिए चलते हैं, लेके आएंगे एक नया टॉपिक, नई वीडियोस। तब तक के लिए बाय बाय।